हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम AARTI CHANDILA है। मैं JivaPublicSchool क्लास ट्वेल्थ में पढ़ती हूँ। हालांकि मैं शुरू से इसी स्कूल में पढ़ी हूँ, तो पढ़ाई के साथ साथ मेरा sports में भी काफ़ी इंटरेस्ट है। और अगर sports की बात करें तो karate मेरा फेवरेट गेम है। और karate सिखाने वाले मेरे सबसे पहले कोच हरीश सर थे, जिनसे मुझे karate के बारे में काफ़ी कुछ जानने को मिला। धीरे-धीरे मैंने टूर्नामेंट्स खेलने शुरू करे और मैंने अपना सबसे पहले टूर्नामेंट स्कूल की तरफ से खेला था डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, जिसमें मुझे gold medal मिला। और उसके बाद मैंने कई टूर्नामेंट्स खेले, जिनमें से कुछ डिस्ट्रिक्ट लेवल पे थे और कुछ स्टेट लेवल पर थे। पर फिर कहीं ना कहीं मेरे पेरेंट्स को ये लगने लगा कि मेरा पढ़ाई से ज़्यादा sports में इंटरेस्ट जा रहा था, तो उन्होंने मुझे धीरे-धीरे sports कम करने के लिए बोल दिया था। अ, सेवन तक आते आते मैंने karate बिल्कुल ही खेलना बंद कर दिया था। लेकिन इन सब बातों की वजह से मेरे अंदर काफ़ी चेंजेस आए। मैं बहुत शाय हो गई थी, ना किसी से बात करना, ना ही कहीं घूमना फिरना, और मेरा फ्रेंड सर्कल भी बहुत छोटा हो गया था। तो यही सब चीज़ देखते हुए एक दिन शैंकी मैम मेरे पास आई। जब शैंकी मैम को मेरे karate खेलने के बारे में पता चला तो उन्होंने मुझे अपना गेम वापस रीस्टार्ट करने के लिए बोला और उनकी सपोर्ट से फिर मैंने अपना गेम वापस रीस्टार्ट किया। इसके बाद शैंकी मैम ने मेरी पढ़ाई और sports को मैनेज करने के लिए मुझे डीकेएन और स्वाध्याय करने के लिए बोला। स्वाध्याय जिसमें हमें ये सिखाया जाता है कि मेडिटेशन करके अपनी गलतियों को पहचानो और उनको फिर उसके ऊपर काम करके उनको सुधारो। और डीकेएन जिसे हम दिनचर्या का नियम बोलते हैं, उसमें हमें ये सिखाया जाता है कि हम अपना टाइम को कैसे मैनेज करें। तो मैंने उससे ये सीखा कि अपना एक टाइम टेबल बनाया, कितना टाइम मैं अपने पढ़ाई को दूंगी, कितना अपने खेल को, कितना अपने फैमिली को और कितना मैं अपने एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ को दूंगी। तो एक टाइम शेड्यूल बना के मैंने अप-, अपने पढ़ाई और sports के बीच में बैलेंस बनाया। Jiva फिलोसफीज़ की वजह से मैंने ब्लैक बेल्ट भी अचीव करी है और रिसेंटली मैंने, अ, नेशनल लेवल पर टूर्नामेंट खेला है, जिसमें मैंने Silver Medal भी लिया है। और अगर मेडल्स की बात करें तो मेरे पास 50 प्लस मेडल्स है। और मेरा नेक्स्ट एम है कि मैं ओलंपिक्स और कॉमनवेल्थ गेम में अपने देश के लिए खेलना चाहती हूँ।